स्टुदेंटस मैं आप लोगों से डिसक्स कर रहा हूं पार्टनर्शिफ फंडंमेंटल्स चैप्टर का बूक Jadi Is Revald का इसका सॉलूशन में आप लोगों से डिसक्स कर रहा हूं और सॉलूशन को मैं पूरह स्पलेंड करूंगा कि इसमें क्या क्या चीज के इस तरह से calculate करे गई है ठीक है बच्चो तो पहले इसके solution देख लेते हैं फिर इस solution के explanation को देख लेते हैं इस questionnaire मैंने जो net profit लिखा है वो 4,59,500 लिखा है इसमें मैंने interest on access loan हटाया है 500 का क्योंकि loan जो था वो 1st October को दिया गया था और half year का interest निकाला है at the rate 6% per annum interest on drawing जो निकल कर आई है 5000 और 6,250 लिखी गई है जो की 1,00,000 और 1,25,000 पे निकाली गई है at the rate 10% per annum for half year जो की इस तरह से निकल कर आई है 5000 और 6,250 क्लियर बच्चों debit side में जो आप interest on capital देख रहे हैं वो 12% per annum के हिसाब से उनके opening capital पे निकाला गया है X और Y का जो की 24,000 और 18,000 निकल कर आया है यानि total 42,000 उसके इलावा जो partners की salary निकाली गई है वो है यह है 60,000 और 90,000 X की salary 5000 पर मन दे रहे थे जिसके हिसाब से पुरे साल की हो गई 60,000 और Y की salary दे रहे थी 22,500 पर quarter जिसके हिसाब से हो गया 90,000 पर annum यानि total salary हो गई 1,50,000 पर जो उसके बाद आप X का commission देखने है जो की 17,500 आया है यह commission जो आया है वो इस तरह से आया है कि question में कह रखाता कि X को 5% commission मिलेगा sale का और sale ती 3,50,000 जिसका 5% होता है 17,500 clear बच्चों उसके बाद मैंने यह जो generalism निकाला है 50,000 question में कहा गया था कि 20% of the profits after all appropriation but before charging interest on drawing वो generalism में डाला जाएगा तो firm का जो profit था net profit वो 459,500 था उसमें हमने यह सारी appropriation minus कर दी 4200,000 interest on capital का 150 salary का और 17,500 X के commission का तो आप 459,500 में से 150 plus 17,500 plus 42 यानि इन तीनों के sum को minus करेंगे तो यह exactly 2,9,500 है तो जिससे वो निकल कर आएगा 2,50,000 जिसका 20% को होता है 50,000 हमने generalism निकालते समय interest on drawing को एड नहीं किया to the profits क्योंकि कोश्चन में कहा गया था फिर मैंने finally जो लिखा याए वो individual profit जो कि 2,11,250 आया है जिसमें से X को 1,18,125 बिला है Y को 93,125 बिला है question में भी एक Chris था उसमें कहा गया था individual profit के बारे में मतलब कि जो profit है वो up to 1,75,000 तो capital के ratio हो बाटा जाएगा जो कि 4 इस्टू 3 है 2,25,000 के साब से और इसके लावर जो individual profit होगा वो equally बाटा जाएगा तो firm का individual profit पहले 2,11,250 कैसे आया है आयता हूँ आपको simply मैंने debit and credit side का difference निकाला credit side में net profit था 4,59,500 और interest on drawing था 11,250 ने दोनों को add किया interest on capital को minus किया, partners की salary को minus किया, x क commission को minus किया general reserve को minus किया यानि debit side की सारी चीज़े मानस कर दी और digital profit आया 2,11,250 इसमें से 175 हमने बाटा 4,60 की ratio में जिसमें 1,00,000 आएगा x के हिस्से में और 75,000 आएगा y के हिस्से में और बचा हुआ profit आप देखेंगे 2,11,250 में से अगर 175 मानस कर देंगे तो बच्चे का 36,250 जिसको x और y में equally बाट देंगे यानि 18,125, 18,125 इस तरह से x का total profit हो गया 1,18,125 और y का total profit हो गया 93,125 इस तरह से ये PNL appropriation account complete हो जाता है आप इसको पूरे इस वालिशन को एक सार देख सकते हैं यह देते हैं clear बच्चो यह सारे explanation मैंने यह बच्चो यहां दे रखे हैं जो जो मैंने आपको पताए और ली पहले मैंने पताए कि net profit for the year 459,500 क्यों आया फिर्म में जो question पर profit दे रखा था 461,000 था लेकिन साफ के रखा था before any interest इसका मतबस में interest on loan भी minus नहीं करा गया होगा और interest on loan क्योंकि एक चार्ज अगे इस profit होता है तो interest on loan को minus करा गया तब चाके जो profit आया उसको profit and loss of profession economy लिखा गया as net profit clear बच्चो X की salary 60,000 बताई दिया था कैसे आया Y की salary 90,000 बताई दिया था कैसे आया वो monthly है, वो quarterly है X का commission मैंने आपको बताई दिया था कैसे आया 3,000,000 का 5% निकाला था interest on loan में मैंने बताया था आप लोगों को हमने average time period 6 months consider करके निकाला है 10% के साबसें की ड्रॉइं पे क्योंकि जब बताया नहीं गया होता कि partner पैसा कब withdraw कर रहा है तो हमेशा ये मानते हैं कि partner हर महीने के beginning में sorry not beginning में middle of every month में withdraw कर रहा होका आप जानते हैं उस case में average time period 6 months ही आता है clear बच्चो उसकी बाद general reserve कैसे निकाला हमने देखिए बच्चो general reserve कैसे निकाला जो net profit था उसमें से interest on capital partner salary और X का commission तीनों को minus किया है तो answer आया 2,50,000 उसका 20% निकाल दिया 50,000 आ गया even मैंने digital profit कैसे आया वो तब भी बता रखा है देखिजे net profit plus interest on drawing और minus अप सारी appropriation वाली चीज़ें जिसमें interest on capital partner salary X का commission and general reserve चारों को minus कर दिया ये आया 2,11,250 2,11,250 और इसको कैसे बाटा है वो मैंने यहाँ दिखा भी रखा है मैंने ओरली बताया भी था कि up to 175 तो capital के रिश्यों बटेगा जो कि हो रुष्चुत्री है और बचा हुआ 36,250 क्योंकि तूले 11,250 में से अगर हम 175 कम कर देंगे तो 36,250 आता है वो बटेगा इनके इक्वल रिश्यों में 18,125, 18,125 तो इस तरह से X का जो final divisal profit आया वो 1,18,125 आया और Y का जो final divisal profit आया वो 93,125 आया इस तरह से यह सारी working मैंने explain भी करिए बच्चो आए बच्चो पार्टनर्स का capital account और देख लेते हैं fluctuating capital method के according की partners capital account को बनाया गया है वैसे ही जब कुछ ना बता रखा हो कि partners की capital account कैसे maintain किये जाते हैं तो उन्हे fluctuating capital method के according की maintain किया जाता है तो buy balance brought down उनकी opening capital buy interest on capital buy partner salaries buy partners commission और buy divisal profit जो penal proposition के नाम से इंखा गया यानि हर वो चीज जो capital को बढ़ाती है वो सब credit side में लिखे गई यानि जो सारे appropriation partner को दिये गए वो सारे credit side में लिखे गए other than general reserve क्योंकि वो partner को दिया नहीं गया है that's why वो capital account में नहीं आया clear बच्चों? और हर वो चीजे हैं जो capital account को कम करती हैं जैसे drawings और interest in drawing यहाँ पर था वो तोनों debit side में आ गए और दोनों के closing balances निकल कर आ गए 314-625-219875 यह आप complete देख सकते हैं बच्चों this is the complete partner's capital account ठीक है बच्चों? तो इस तरह से यह question complete हो चाता है and काफी अच्छा question है बच्चों यह आप इसके solution को उमीद करता हूँ कि अगर आपको इसको difficulty आई होगी करने में तो इसके solution को देख के आप लोगों को समझ में आ जाएगा किस तरह से working की गई है किस तरह से क्या के चेज़ निकाली गई है Thank you बच्चों